कि अच्छाइब करेंगे तो आपका बाहर का माहूल जो है वो विल्कुल ऐसा दिखाई देगा और बहुत ही अच्छा यहोंने गेट बनाया है यहां पर बड़े बड़े सब्दों में साफ साफ लिखाए सारी कराम बाद गीर को साला है तो आप देख सकते हैं कि कुमार सेंगे और यानिक सोदेश स्टोर का संचालक हो आज मैं मनीज जी से यहां पर मेरी म हुले रहे हैं परेकसां कोमें तर बाद है असी भीजा को इन अपर जैदी थेती हो रही है और फुर्फूर औरफूर सब्सक्राइब को मध यहां जाती है पूरा जैदी को औरगनिक फार्म था बहुत है और यहां पर नेटीजिय जो में डोड है से चार उत्रत देखिये फ जिसके आप यहां पर इस तरह के फूल उगाए गए हैं यहां पर इस माहौल में आने के बाद कोई ऐसा इसा नहीं होगा जिसको यहां से जाने का मन तरेगा तो यह आप दोनों तरफ से देख सकते हैं जो परिसर जैसे मैंने आपको बता है कि बहुत बड़ा है लेकिन यहां से जब आप यहां पर आते हैं तो आपको काफी अच्छा यह माहौल मिलता है वो पेड़ पौदे से और गौमाता से मिलता है आप देखेंगे सामने इधर यह गौसाला का में गेट है और इस तरह से यह गौसाला का येट है और आपको अजोचंबिर गौसाला की साल पहने हुए थी तो आप देख सकते हैं यह पुरा इसका में रोड है और दोनों रोड के साइड में देखेंगे तो बहुत ज्यादा तो यहां पर आप देखेंगे कि कार पार्किंग का भी एरिया यहां पर यहां पर पूछा पीछे की तरफ यहां पर देखेंगे तो पूरा यह गेस्ट आउस बनाया यह चल जलते को और इस गोसाला के यए तक चलते हैं और रो जापी से आगे से आगे की तरफ जब आप टो गोषाला के पर गेत करें गे वह आप को आप रोती दी इस में चलेंगे और दोनों तरफ पे पौदेहर याली होगा तो आपको लगेगा कि आप किसी ऐसे प्राखतिक जगें पर आगए हैं साफिक जगें पे जहां पर आप आ तो बहें हैं साज यहां से आपको अंदर पूरा आने के बाद जाने का मन न तरहे कि विनकुल मेरे ही जैसा आपका भी मन और माहुन वो बन जाएगा तो जो गाव यहां पर गेस्ट आउस बनाया गया है वो काफी अच्छा है आप इस एलिया को पूरा आप देख सकते हैं पूरी अच्छे तरह से नीट और क्लीन है कोई कहीं कचड़ा नहीं है यह आप देख सकते हैं साली ग्राम गिर गौसाला में आज मेरा आगमन हो गया है एहमदाबाद कालिपूर रेल्वे स्टेशन से 20 किलोमेटर की दूरी पे है धनताली एक छोटा सा गाउ है और इस गौसाला की जो स्तापना हुई थी यह तीन साल पहले हुई थी तो यहां पे 200 छोटे बड़े मिला कर देशी गौवान से गिर गौमाता है यहां पे 210 के करीब हैं और हमारे साथ मनीश पटेल जी है जहां जहां यह गौसाला के संचालक भी है और बड़ी सिद्धत से भाव से गायोग पति इनका जो प्रेम भाव है वो भी आपको अभी इस वीडियो में दिखेगा और मेरा म गौमाता आपने सारे दस्कों को बोलना चाहूंगा और मनीश जी को भी बोलना चाहूंगा क्योंकि ओक लिंगमता के प्रेमी के साथ में गवावण यह toute अंता विए बताया है विए इस गौसाला की जब इसतापना आपकी हुई है और यहां पर अभी आप दूद का बता रहे हैं कि दूद का समय क्या है धूरर के दूध दोहने का स्वे ना घंटा लग जाता है डेट लुट गंटा लगता है तो चार बजे चालू करते हम तो साड़े-5 बती तक और दूसरा इसमें एक और सवाल मेरा है कि जब दूद को packaging करते हैं, तो कितने लड़के आप ने रखें उसको कांच की bottle में pack करने के लिए? हम एसे थेली में packing करते है, तो हमने दो हैं हमारे लोग, वो packing करते हैं पूरा. और वो क्या रेट है दूद का? दूद का 80 रूपया लीटर है और आपका घी का भी कांचिया बॉटल में पैकिग है 500 ml और 1000 ml मतलब कि एक लीटर का है तो मुझे ये बताइए कि 500 ml और एक लीटर का आपने क्या रेट रखा है गी का 500 ml का 1250 रूपया है और एक लीटर का 25 दूद आ जाता है इसका सुबा सम पांच से च्जह लिटर जी और यह कहां से ने करें आएते हम जूनागर से कि सबना चारा उंसे इतनी अच्छर गावमाता Single इतना अच्छा स्वास्त है, इतना अच्छा महावल है, सात्विक महावल है, यह सब कैसे हुआ है, कम सब्दों में मैं यह जानना चाहता हूँ, यह आहार भोजन आप गोमाता को क्या देते हैं? हम आहर में जो नैप्ःर गांस पालकी जोवार रن ममकृ का करते हैं, वो भी हम खुद रन लार जचुनी है, इसमें तुवयर चुनी है, कपास या कपास भीम द। यहां कल्यान, बीटि कपास न डालते हैं, बना दवा, कंिल अट्lifting द७ adaptive Network जोड़न जोड़न है, ऐर्म्मात के लिए हम कपास चुनते हैं तो इससे इसका स्वास्ति बहुत अच्छा रहा है तो इसके हिसाब से जो आप गवमाता की तंदूरस्ति देख रहे हैं इसका राज यह है कि इसको राज चारा हमारा और और तरीके से हमारा पूरा असी भीगे में नो डीएप उरिया पैसिसाइ है पुरा पांसो पेड़ेंगा फोरा यह पूरा यहापके गुसाला जह बीगा जमीन एकड़ वह पताए वह पहर निम का है तो हम ऑठ एक बार गवो माता को निम्ध खोलते हैं पंदरा दिन में तुलसी है लेमन ग्रास है वह भी ख्लाते है और सतावरी रेगिलर तोर पेर सतावरी भी खिलाते तो इस के सकते हैं जो इसका बहुत आईरवेद में भी बहुत वरनन है और इसे गवमाता से खिलाने से गवमाता का भी इस्वास तरफचा रहता है यह सामने यहां पे सालीकरम गिलकौसाला में लीड़ी गवमाता है इनके पैर आप चारों देखोगे नीचे से काले देखेंगे मुह के सामने तोड़ा सा काला पन दिखेगा तान भी आपके इनके देखोगे तो काले दिखेंगे तो यह जो गौमाता है मैं अभी मनीजी से पूछूगा भी कि यह कहां से लेक्ट आए हैं और बाकी आगे यहां पे देखें फिर से आप देख सकते हैं सारी गौमाता के साथ में लिड़ी गौमाता भी है अपना भोजन पुआनन्दित ओपर खारी हैं यह देखें सारी गौम यहां पर बाता वरण है बाठी सुद्ध है तो ज्यादा विल्म ना करते हुए फिर से मैं मनीजी को वीडियो में लेना चाहूँगा इसके पहले मैं इवाल लेड़ी गौमाता के फिर से दर्सन करवाना चाह रहा हूं यह आप देख सकते हैं तो मनीजी आग फिर से उनका मैं स्वागत करना चाहता हूं वीडियो मात्यां से मनीजी मेरा इसमें सवाल ये है जो असी भीगा की जमीन है वह मताईए थोड़ा सा लिगर ऐसे दूरह और हमारा वर्मी कम्पोस्ट का इसका पूरा सुनिट Est जो आद तो वह नहीं नहीं भाटान नहीं बनाते हैं शीन मताब्स का ठीड़ करें सक्ट और रह Watchुआ है संपनोर माल Condo गोडाउन है और दो विगा में हमने पुरा है हमारा गेस्ट बंगला बना के रखा है जो हमारा फैमिली आते है तो इसको ठेहने के लिए सेटरडे संडे के लिए विवस्था करके रखी है और बाकी में हम गव माता के लिए हराचारा और सुकाचारा उगाते है जिसमें 20 तो हमें मक्का जुबिगे में इसा लग लग रहता है अभि पांच-एक बिगे में हमने गवार फली रखिए क्यों गव माता को खिलाने के लिए और upgradedic किया है और हमने अभी पातिन थीने तीन बिगे मीलिकी खेतिह कि यविक चष्छरीयए बहुत अच्छी जानकारी दिया है मानिश जी ने गौसाला के बारे में मेरा इसमें एक सवाल है कि जब गाय यहां पर बीमार होती है तो क्या उसके लिए आपके पास यहां पर डॉक्टर और कंपाउंडर की टीम है और उसमें कितने लोग हैं या आपके यहां पर बहुत हम ना के बरबार बीमार होते हैं यह मेरा गहरा सवाल है विनाई जी इसमें एह बात है कि हमारे जो गवाला है जी वो गवाला ही काफी सारी ट्रीट्मेंट छोटी-छोटी होती है छोटी-छोटी बीमारी है तो वही ठीक कर देते है और बाद में जो हम घरल उपचार करते ह बाद में हम कुछ काफि सर और हो जावे कि मदद लेते हैं और Omeopathy की मदद लेते तो उभी कुछ आबा को आराम नहीं पड़ता है तो हमको यलोपइथि के लिए हम उज्मन कोल डोक्टर को बुलाते हैं और एक काम करवा तें डोक्टर से हुआ